दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और दोस्तों मैं हूं अरविंद यादव। दोस्तों फिर मैं हाजिर हूं 12th Agriculture सब्जेक्ट है आपका Element of Science, यानी चैप्टर नंबर 18 लेकर दोस्तों मैं आया हूं। चैप्टर नंबर 16 हो गया, 17 नहीं हुआ है, यानी टेक्नोमेट्री आपका जो चैप्टर है इसमें से आपका ओटी पूछे जाने थे, लेकिन वो चैप्टर मैं आपको बाद में कराऊंगा, लेट कराऊंगा, डोंट वरी, कराऊंगा जरूर। इसमें दोस्तों चैप्टर नंबर 18 लाइन जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम में इस चैप्टर से 5 नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसका नाम है सांख्यिकी फर्स्ट, यानी statistics फर्स्ट। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं, देर ना करते हैं। बेहतरीन है दोस्तों, बस अच्छे तरीके से आपको इसको समझते चलना है। ठीक है, तो सबसे पहले है दोस्तों सांख्यिकी किसे कहते हैं, इसका महत्व लिखिए। सांख्यिकी होती क्या है, अच्छे तरीके से इसको समझना है कि statistics किसे कहते हैं और इसका इंपॉर्टेंस क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए आप लोग इसको अच्छे तरीके से समझेंगे। दोस्तों एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है ए एल बाउले। इनके अनुसार जो डेफिनेशन वो ये है कि सांख्यिकी समुचित रूप से गणना एवं माध्यों का विज्ञान है। रटना चाहो तो रट सकते हो, समझने वाली बात है तो समझिए। सांख्यिकी क्या है, समुचित रूप से गणना, गणना मतलब इसमें जो भी आपकी जितनी संख्या होती हैं, आंकड़े होते हैं, वर्गीकरण होता है, सारणी होता है, इन सभी का आपका एक माध्य जो है उनका सभी का ये साइंस है, यानी सभी का विज्ञान है। इन सब चीज़ों का इसके अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं। समझ में आपको कम आया होगा, दूसरी डेफिनेशन जो उसमें अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। लॉबेट के अनुसार इस डेफिनेशन को आप समझिए दोस्तों, सांख्यिकी वह विज्ञान है। सांख्यिकी क्या है, वह साइंस है जिन्हें जो किन्हीं घटनाओं की व्याख्या, उनका विवरण, उन और उनकी तुलना के लिए आंकड़ों का संकलन, उनका वर्गीकरण तथा सारणीयन का कार्य करता है, सांख्यिकी कहलाता है। कहने का मतलब समझिए दोस्तों, सांख्यिकी क्या है, सांख्यिकी में होता क्या है एक्चुअली, कोई भी घटना है, घटना अपन कोई सी भी घटना ले लीजिए तो उस घटना का उसकी व्याख्या करना कि उसमें क्या है एक्चुअल में, उसका विवरण कि किसका आधार क्या है, उसका विवरण उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, और उसकी तुलना के लिए आंकड़ों का संगठन। अगर किसी से हम उसकी तुलना कर रहे हैं उनसे उस घटना का, तो उन आंकड़ों का क्या संकलन, संकलन का मतलब होता है आंकड़ों को एकत्रित करना। तो आपको समझ में आएगा आंकड़ों को एकत्रित करने की बात। फिर एकत्रित आपने कर लिए आंकड़े, फिर इनको वर्गों में बांटना यानी उनका वर्गीकरण करना, फिर उनको सारणीयन करना, सारणी मतलब उनको सारणी में डिवाइड करना कि ये सारणी इसकी है, ये सारणी। तो कहने के बाद इन सब चीज़ों का जो अध्ययन है, ध्यान रखना, कोई भी आंकड़े हैं, कोई घटना के आंकड़े हैं, मान के चलिए कोई घटना ले लीजिए, जैसे मैंने घटना ले ली, कोई एक्सीडेंट हुआ किसी मान के चलिए किस पर, आपके एक ईवी रोड पर हुआ, किसी भी आप मतलब हाईवे पर मान लीजिए, तो आज के नहीं मतलब कई दिनों की घटना ले लीजिए, कितने हुए, उनको क्या क्या एकत्रित किए अपने आंकड़ों को, फिर उन्हें वर्गों में बांटा, कितने लोग इसमें से डेथ हुई, किन लोगों की, कितने इसके हाथ पैर टूटे, कितने लोग इसमें महिलाएँ थीं, कितने इसमें, तो कहने का मतलब इन सभी चीज़ों को आंकड़े एकत्रित करना आपको, फिर उनको वर्गों में बांटना और फिर उनको सारणी के हिसाब से प्रदर्शित करना, वही आपका सारणी, वही आपका सांख्यिकी है जो आपको क्लियर हो गया हो। महत्व की बात करते हैं दोस्तों, महत्व बहुत अच्छा है, समझोगे तो अच्छी तरीके से समझ में आएगा। सबसे पहले इसका महत्व शिक्षा एवं मनोविज्ञान के क्षेत्र में। शिक्षा तो आप लोग जानते हो, मनोविज्ञान है वो भी आप समझते हो, तो उसके क्षेत्र में क्या है सांख्यिकी, क्या मायने रखता है, समझिए इसको। दोस्तों आंकड़ों की सहायता से अगर किसी भी चीज़ के हमको आंकड़े पता चल जाएं, किसी भी चीज़ का हमको डाटा मिल जाता है, तो छात्रों की जैसे शैक्षणिक योग्यता है, उनकी क्षमता है, उनकी समस्याएं हैं, उनकी रुचि है, इन सभी का आपका मूल्यांकन सांख्यिकी के अंतर्गत किया जाता है। कैसे, वो समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए मान के चलिए इसमें क्या है, सपोज that करने थोड़ा सा कि जैसे कोई छात्र है, आपका एक स्कूल है और वहाँ के छात्र हैं, तो हम आंकड़ों से पता कर सकते हैं कि सांख्यिकी के द्वारा हम कैसे पता कर सकते हैं कि आंकड़े हमने एकत्रित किए, कितने छात्र हैं, कितनी इसमें आपकी छात्रा हैं, कितने छात्र हैं, उनका योग्यता क्या है, योग्यता का मतलब कौन से ट्वेल्थ में है, जैसे कौन से इलेवेंथ में है, तो हम उसका क्या कर रहे हैं, उनको आंकड़े एकत्रित कर रहे हैं। फिर बात की उनकी क्षमता की, मतलब उनकी कैपेसिटी कितनी है, तो हम कैसे कर सकते हैं, हम उनसे मिलेंगे। मान के चलिए हम एक शोध करता है, अन्वेषक हैं, तो हम पता करेंगे कि उनकी कैपेसिटी कितनी है, कितना पढ़ लेता है। कोई नाइन्थ का छात्र ट्वेल्थ की भी सवाल हल कर लेता है और कोई ट्वेल्थ का छात्र वो नाइन्थ के नहीं, तो हम उनकी कैपेसिटी को चेक करेंगे और उनकी समस्या, उनकी वो समस्या भी हो सकते हैं, पढ़ाई से संबंधित समस्या, और भी कोई समस्या हो सकती है। घटना क्या है, एक स्कूल की घटना है टोटल, और कुछ नहीं है। और उनकी रुचि, रुचि उन बच्चों की किसमें है, किसमें ज़्यादा इनका इंटरेस्ट है, तो इन सभी का जो मूल्यांकन है वो किसके अंतर्गत किया जाता है, आपका सांख्यिकी के अंतर्गत। मतलब कह सकते हैं शिक्षा एवं मनोविज्ञान में आपका सांख्यिकी का बहुत अधिक महत्व है, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में, यानी आपके डॉक्टरी वाले क्षेत्र की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों नई नई औषधियों का प्रभाव का अध्ययन आंकड़े एकत्रित करके किया जाता है। बिल्कुल मान के चलिए कोई नई नई आपकी औषधि निकल कर आई तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, उसका पहले का हम चेक कर सकते हैं कि उसका क्या इफेक्ट पड़ा था। अब चेक कैसे कर सकते हैं, आंकड़े एकत्रित करके, क्या आंकड़े हैं। मान के चलिए कोई दवा आई और उसका हमने उपयोग किया, तो उसका यूज़ किया हमने कहीं पे भी उसका सैंपल लेकर के और उसका जब यूज़ किया, एकत्रित किया, तो पहले हम चेक करें कि वो जो औषधि है, हमने जो दवाई दी है, उससे कितने मरीज ठीक हो रहे हैं, उससे कितना फ़ायदा मिल रहा है, कितने परसेंट का बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो उन सभी चीज़ों का जो अध्ययन है, देश के किसी भी कोने में आंकड़ों को रोग फैलने का अध्ययन भी हम इसी के अंतर्गत कर सकते हैं।
ठीक है ना। तो ये कहने का मतलब देश, जैसे देश में कोई भी बीमारी फैली, अभी जैसे कोरोना चल रहा है आप लोग देख रहे हो, तो कोरोना के जो आंकड़े हैं, कितने रोज़ मर रहे हैं, कितने लोग रोज़ ठीक हो रहे हैं, कितने लोगों को जा कौन कौन सी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो उनका पूरा आंकड़े लेकर डाटा पूरा लिया जाता है। फिर उनको वर्गों में बांटा जाता है, कितने लोग मरे, कितने लोग आपके बच रहे हैं इस बीमारी से, कितने लोगों पर आपकी जो वैक्सीन बनाई जा रही है उनका यूजेज हो रहा है, कितना उन पर प्रभावी हो रही है कि नहीं हो रही है। इन सभी का जो अध्ययन है वो सांख्यिकी के अंतर्गत है। सांख्यिकी का मतलब क्या एक्चुअल मतलब है उनको वर्गों में बांटना, उनको संख्याओं में लिखना, उनको उनको सारणी बनाने के सारणी बनाना, फिर उनको प्रदर्शित करना है कि आंकड़े इतने हैं, ये सब चीज़ें हैं नो, वो सब सांख्यिकी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। जैसे तीसरी बात करें नियोजन के क्षेत्र में, ये कौन सा क्षेत्र है, सुनिए सुनिए, आंकड़ों के माध्यम से सरकार यह जानकारी प्राप्त करती है कि देश में गरीबी, देश में बेरोजगारी है, कृषि उत्पादन, उनकी मांग आपूर्ति की स्थिति क्या है। बिल्कुल, ये नियोजन के क्षेत्र में दोस्तों क्या होता है मैं आपको बताऊं। मान के चलिए सरकार को अगर कोई जानकारी लेनी है तो आंकड़े लेती है कि आपके ज़िले का क्या आंकड़े हैं, ज़िले में कितने लोग बेरोजगार हैं, कितने लोग आपके गरीबी हैं। ये तो आपकी मन का सरकार है, मतलब एमपी सरकार मान लीजिए, तो आपके जैसे कोई सा भी ज़िला लीजिए, इंदौर ज़िला है तो इंदौर में कितने लोगों को गरीब हैं, कितने गरीबी रेखा के अंतर्गत हैं, कितने लोग बेरोजगार हैं, तो इनका जो आंकड़ा है वो, जैसे और बात करें कृषि उत्पादन, Agriculture प्रोडक्शन कितना हो रहा है, जैसे इंदौर में कितना सोयाबीन उत्पादन हुआ, कितना मूंग का उत्पादन, कितना उड़द, तो ये सब उसकी कितनी मांग है, लोगों को कितनी ज़रूरत है उन चीज़ों की, कितनी उसकी आपूर्ति करनी है, तो इन सभी की स्थिति का जो अध्ययन है क्या क्या होना चाहिए क्या नहीं, ये सब चीज़ें सांख्यिकी के अंतर्गत किया जाता है। इस सबका इसका महत्व है। आगे भी जानेंगे और आपका सांख्यिकी का क्या महत्व है, जान लीजिए थोड़ा सा। दोस्तों नेक्स्ट है बीमा के क्षेत्र में। बीमा तो सब लोग जानते होंगे आप लोग। दोस्तों जीवन बीमा हो या सामान्य कोई भी बीमा हो, इसका आधारशिला ही दोस्तों आपकी सांख्यिकी होती है। क्यों? क्योंकि जीवन की प्रत्याशा, कोई बीमारी, दुर्घटना आदि के आंकड़ों का विस्तृत अध्ययन भी, उसके बाद निष्कर्ष निकालना, ये सब आपका बीमा जो है सांख्यिकी के अंतर्गत होता है। कैसे होता है समझिए। मान के चलिए आपने कोई बीमा कराया, तो बीमा करने कराने के बाद आपकी आशा हुई कि जीवन में कितना इसका आपका क्या मिलने वाला है, इसका आपको आ, आगे जाके प्रॉफिट होगा, तो उसका पूरा जो डाटा है वो रखा जाएगा। किस आधार पे आप कितने पैसे उसमें जमा करते हो, बीमा कोई महीने वार करता है, कोई साल वार करता है, तो अपना अपना वो सिस्टम होता है। जैसे कोई बीमारी है, बीमारी के बाद कोई दुर्घटना, कोई जैसे मान के चलो डेथ हो जाती है उसकी बीमारी से, तो उसको बीमा में से कितना पैसा मिलेगा, किस आधार पर मिलेगा, उसकी जो एक महीने की कितनी किस्त हुआ करती थी तो किस्त के आधार पर मिलेगा। ऐसा तो नहीं कि दस करोड़ मिल जाए, ऐसा तो है नहीं है। तो किस्त के आधार पर तो उसका जो पूरा डाटा रखा जा रहा है, उसको वर्गों में बांटा जा रहा है कि किस वर्ग में किसको रखा जाए, है ना, तो उन सबका विस्तृत जो अध्ययन है उसके बाद ही निष्कर्ष पूरा निकल के आता है आपका सांख्यिकी के अंतर्गत, ठीक है ना। जैसे पांचवें पॉइंट्स की बात करें अंतरिक्ष शास्त्र के क्षेत्र में, तो अंतरिक्ष शास्त्र के क्षेत्र में कैसे दोस्तों, इसमें विभिन्न स्थानों के तापमान, टेम्परेचर कहाँ पर कितना है, हमारे यहाँ यहाँ पर है, इंदौर में अलग है, ग्वालियर में अलग है, जबलपुर में अलग है, है ना, हर जगह टेम्परेचर है, तो उसका पूरा डाटा रखना।
वर्षा की मात्रा, मान के चलिए कहीं पर सूखा पड़ रहा है, कहीं पर ज़्यादा बारिश हो रही है, यहाँ पर बात करो तो बारिश हो ही नहीं रही है, तो ये पूरा डाटा कहाँ पर, जैसे ढाई परसेंट बारिश, कहीं पर दस परसेंट बारिश, तो ये बारिश का पूरा डाटा डाटा रखना, मौसम की भविष्यवाणी, तो ये सब चीज़ें, जैसे मौसम की भविष्यवाणी की बात की तो भविष्यवाणी जैसे पहले ही बता दिया जाता है कि जब बारिश होगी, कब आपका ये मानसून है, तो ये सब चीज़ सांख्यिकी के अंतर्गत आंकड़ों को रखा जाता है, कब कितनी बारिश होती है। एक दिन का आंकड़ा नहीं होता, आपके दस साल का आंकड़ा रखा जाता है, पाँच साल का आंकड़ा रखा जाता है, बीस सालों का आंकड़ा रहता है, कब क्या क्या डाटा रहा, कहाँ कितनी बारिश हुई। चक्रवात की सूचना दे दी जाती है पहले की चक्रवात आने वाले, तो इन सभी का अध्ययन सांख्यिकी के अंतर्गत। जैसे आप उद्योग व्यापार के क्षेत्र में भी इसका आपका सांख्यिकी का महत्व है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी कितना लेन देन हुआ, कितना पैसा कहाँ गया, तो ये पूरा जितना भी सिस्टम है सभी क्षेत्रों में सांख्यिकी का महत्व है। ध्यान रखें इस चीज़ को। क्वेश्चन अच्छा है, समझने की ज़रूरत है बस, और कुछ नहीं है कि एक्चुअल में ये चीज़ क्या है, और मेरी वॉइस पर अगर ध्यान दोगे तो आपको पूरा क्लियर हो रहा। बात करते हैं आगे, सांख्यिकी की विधियों को समझाइए, मतलब कैसे कैसे हम समझ सकते हैं सांख्यिकी के जो मेथड होते हैं statistics के, उनको समझाइए। क्वेश्चन अच्छा है, समझिए बेटा। आंकड़ों का संग्रहण, सबसे पहली जो विधि है वो है आंकड़ों का संग्रहण, मतलब आपको आंकड़ों को एकत्रित करना है। कोई भी चीज़ हो, कोई भी सांख्यिकी में अध्ययन कर रहे हैं तो सबसे पहला आएगा आंकड़ों को, मतलब डाटा का क्या करना है, स्टोरेज करना है। कैसे करना है, एकत्रित करना है उनको। तो जैसे कोई शोध करता है, शोधकर्ता का मतलब ध्यान रखना, मैं एक ऐसे मान के चलिए कि मैं एक अन्वेषक हूँ। अन्वेषक का मतलब मैं एक सरकारी व्यक्ति हूँ और मेरा काम क्या है, मैं किसी जगह पर जाके, मुझे सरकार ने काम दिया है कि मैं किसी गांव में जाके या किसी ज़िले का पूरा डाटा निकाल रहा हूँ। किसका, जैसे कोई बीमारी कोरोना फैल रहा है तो कोरोना की मुझे पूरी जानकारी चाहिए। क्या चाहिए उसमें, मुझे आंकड़े के कितने लोग बीमार हुए, कितने लोग अच्छे हुए, कितने लोग सही हो गए, कितने लोग डेथ हो चुकी है, है ना, है, कितने लोगों पर कोई प्रभाव नहीं है, महिलाएं कितनी हैं, बच्चे कितने हैं, बूढ़े कितने हैं, तो वो सभी जानकारी मुझे करनी है, समझिए ना। तो उस चीज़ को लेकर चलना है अपन को। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे महत्वपूर्ण कार्य आंकड़ों को एकत्रित करना। आंकड़े मैंने ले लिए, इसमें सतर्कता हमको ये रखनी होती है कि हम किस उद्देश्य से, हमारा उद्देश्य है जैसे कोरोना से संक्रमित जो भी लोग हैं वो नहीं है, वो महिलाएं बच्चे सबको हमको एकत्रित लेना है। तो आंकड़ा उसमें एकत्रित करना चाहिए। हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि जो भी हमारा जिस उदाहरण हम सरकार ने जिस चीज़ के लिए हमको भेजा है वही काम हम करें। तो सबसे पहले आप इस विधि से कर सकते हो। कोई भी, मैंने कोरोना से मतलब नहीं है, आप कृषि से सम्मत ले लीजिए। आप एक मान के चलिए आपके गाँव में नुकसान हुआ है, कैसे, ओलों से नुकसान हुआ, ओले पड़ गए, तो ओले पड़ने से कितने किसानों का नुकसान हुआ है, कितने प्रतिशत नुकसान हुआ है, इसमें कितने लोग गरीबी रेखा से नीचे आते हैं, तो इन सब चीज़ों का जो अध्ययन है वो आपके सांख्यिकी के अंदर है। तो इस विधि से सबसे पहले आपको क्या करना है, आंकड़े एकत्रित। अब आंकड़े आपने एकत्रित कर लिए, फिर सेकंड पे क्या आता है, वर्गीकरण। वर्गीकरण में क्या होता है सुन लीजिए। तो शोधकर्ता यानी शोधकर्ता यानी जो भी अन्वेषक है वो जिस द्वारा एकत्रित आंकड़ों को सरलता से समझाने के लिए उन्हें क्रम में वर्गों में विभाजित करें। बिल्कुल, क्या करना है, जैसे मैंने आंकड़े एकत्रित कर लिए, अब आंकड़े एकत्रित तो कर लिए, जैसे इतने लोग ये मरीज़ हैं, ये सब कुछ कर लिया, कोरोना इतने को इतना परसेंट नुकसान है, इतने लोग मर चुके हैं, ठीक है। करने के बाद अब उनको समझाने के लिए, क्यों मुझे समझाना भी है, मान के चलो मुझे पूरा ब्यौरा, पूरा डाटा सरकार में भेजना है, तो उनको समझाने के लिए मैं क्या करूँगा, उसे वर्गों में बांट दूंगा। जैसे बांट दिया, डेथ इतनी हुई, इसमें हमारी इतनी महिलाएं हुई, इतनी इसमें इतने मान के बूढ़े लोग, इतने बच्चे इसमें ख़त्म हुए, इतने लोगों का संक्रमण हुआ, इतने लोग ठीक हुए, मतलब पूरी जानकारी मैं उसे वर्गों में बांट करके सरकार को दे सकता हूँ। तो वर्गों में बांट दिया। थर्ड है जैसे सारणीयन, तो सारणीयन में क्या होता है देखिए, तो सारणीयन में आप देख रहे हो दोस्तों, आंकड़ों को वर्गीकृत कर लिया आपने, वर्गीकृत करने के बाद उन्हें तुलनात्मक अध्ययन के लिए उन्हें भली प्रकार से सारणीबद्ध किया जाए। बिल्कुल, अब देखो मुझे सूचना भेजनी है, पूरा ब्यौरा, ब्यौरा भेजना है, आंकड़े भेजना है, तो उसके लिए क्या करना है मुझे कि वर्गीकृत मैंने कर लिया, वर्गों में बांट लिए, एक दो तीन चार वर्गों में बांट लिए, है ना, वर्ग का आधार कुछ भी हो सकता है। अब वो तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए, तुलनात्मक अध्ययन मान के चलिए आप एक किसान के घर गए, पटवारी हो सपोज that, तो आपने देखा कि इतना नुकसान हुआ, तो उनको आंकड़ों को तुलना करना है। तुलना मतलब एक साल पहले क्या नुकसान हुआ, इससे दो साल पहले क्या हुआ, पहले के आंकड़े सरकार के पास हैं, इस साल के नए आंकड़े आपने एकत्रित करके तो उनको भली प्रकार से सारणी में आपने लिख कर दे दिया, तो पूरा आपका सारणी से समझा जा सकता है उसको जल्दी से, ठीक है। बात करें आगे जैसे प्रदर्शन, प्रदर्शन से कैसे समझे सरकार को हम और अच्छे से कैसे समझा सकें। चौथी विधि होती है प्रदर्शन। देखो इसके द्वारा विभिन्न प्रकार के आपने जो आंकड़ों को चित्रों से, आलेखों की सहायता से उन्हें सरलतापूर्वक समझाया जा सकता है। देखो क्या करना है, जैसे मान के चलिए एक हमने आलेख बना दिया, एक चित्र बना दिया कि इस चित्र का मतलब ये है कि 100% नुकसान हुआ किसान का, 100% ओलों ने पूरी फसल बर्बाद कर दी, या इसका मतलब मान के चलिए कोई भी अध्ययन कर रहे हैं अपन, कोरोना की बात की तो इसमें आपका पूरा इतने लोग मरे, मतलब 100 लोगों का मरने का आप एक चित्र बना लीजिए। इसका मतलब ये है, एक चित्र से ही पूरा मतलब समझ में आया कि इस चित्र का मतलब ये है कि 100 लोग मर चुके हैं, इस चित्र का मतलब ये है किसान का 100% नुकसान हुआ। दूसरा चित्र बना दिया, इसमें आए गए आपके क्या कि 50% लोगों का नुकसान हुआ। कोई चित्र से समझा दे, लिखने की जरूरत नहीं है आपको। तो प्रदर्शन के द्वारा भी, चित्र बना करके द्वारा भी, आलेख द्वारा भी हम शायद समझा जा सकता है। सरलता इसमें होती है, सरल सहायता से उन्हें सरलतापूर्वक समझाया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये थी आपकी सांख्यिकी विधि। तो कोशिश मैंने बहुत की आपको समझाने की और उम्मीद करता हूँ कि समझ में थोड़ा बहुत तो आ रहा होगा। बात करते हैं आगे सांख्यिकी के प्रमुख कार्यों की। तो सांख्यिकी के प्रमुख कार्य क्या हैं, सुनिए दोस्तों। आंकड़ों को तुलनात्मक रूप से प्रस्तुत करने में इसका उपयोग किया जाता है। बिल्कुल, जो भी आंकड़े हैं तुलना करनी है, पुराने वाले आंकड़ों से तुलना करनी है तो उसमें प्रस्तुत करने में इसको उपयोग किया जाता है। बिल्कुल सांख्यिकी का इसमें उपयोग है, क्योंकि हम जैसे भी आंकड़े देते हैं तो उनकी तुलना की जाती है कि पहले कितना नुकसान हुआ, आज क्या नुकसान है, पहले कितना, आज के मतलब सुधार हुआ कि नहीं हुआ। पहले कुछ मान के चलिए कोई बीमारी फैल रही थी, मान के चलिए एक और बीमारी ले लेते हैं अपन उदाहरण के तौर पे कि एक बीमारी जैसे डेंगू है, है ना, तो डेंगू उस क्षेत्र में, मतलब क्षेत्र का मतलब जिला ले लीजिए आप, इंदौर जिला ले लीजिए, तो इंदौर में कितना डेंगू फैला, इससे साल का फैला, अभी कितना फैल रहा है, अभी कुछ सुधार हुआ कि नहीं हुआ, कि ज़्यादा घाटा, कितने लोग मर रहे हैं डेंगू से, कितने लोगों को ज़्यादा प्रभाव फैल रहा है, दवाई का छिड़काव हो रहा है कि नहीं हो रहा है, पूरा का पूरा जो डाटा है, आंकड़े जो भी हैं, उनका पहले क्या हुआ, अब क्या हुआ, आप पूरा उसका अध्ययन जो है ना इसके अंतर्गत उपयोग कर सकते हैं। ओके, दूसरा है विज्ञान द्वारा प्रतिपादित नियम एवं सिद्धांतों की परख करने में। बिल्कुल, तो ये बात विज्ञान द्वारा कोई भी नियम आता है, कोई भी सिद्धांत होता है, तो उनको प्रतिपादित जो भी नियम है, कोई भी नियम आया, जैसे आपके बहुत सारे नियम आए हैं साइंस के, तो उन सिद्धांतों की परख करने में भी दोस्तों सांख्यिकी का बहुत अधिक काम आती है। यह आंकड़ों को संख्या के रूप में प्रकट करती है। बिल्कुल, सांख्यिकी जो है, सांख्यिकी मतलब संख्या से मतलब है, कोई भी चीज़ है तो उसे संख्या में लिख दिया जाता है कि इतनी संख्या यहाँ है, इतने लोग इससे मरे, इससे लोग आपके प्रभावित हुए, इतने लोगों सही हुए, इतने लोगों को दवा मिली, तो पूरा जो सिस्टम है वो संख्या के रूप में प्रकट करती है। कौन? सांख्यिकी। ये आपका तीसरा कार्य हो गया। और सांख्यिकी का चौथा कार्य है जटिलता को सरल बनाती है। बिल्कुल, जो भी जटिल काम होता है उसको सरल बनाता है। मान के चलिए उलझे पड़े हैं, कोई पता ही नहीं है क्या हो रहा है, ये पूरी जो जानकारियाँ होती हैं ना, पूरी चित्र सहित आपके समझा के सारणी द्वारा जैसे सूचना भेजते हैं, कोई भी स्कूल वाले सूचना भेजते हैं, तो पूरी सारणीबद्ध उनको वर्गों में बांट करके बड़े हिसाब किताब से इनको भेजा जाता है। तो मतलब जितना भी जटिल हो उसको पूरी तरीके से सांख्यिकी द्वारा सरल किया जा सकता है। ठीक है, पांचवें दोस्तों, आंकड़ों को आपसी संबंध बिठाने में यह सहायक है। बिल्कुल, आपसी संबंध बिठाने के पहले का सिस्टम क्या रहा, अभी का सिस्टम क्या रहा, पूरे जो भी आंकड़े हैं उनको संबंध बिठाकर ही पूरा इसके द्वारा हम संबंध बिठा सकते हैं आंकड़ों को, जो भी आंकड़े आपके प्राप्त हैं उनके। दोस्तों ये है सांख्यिकी के प्रमुख कार्य, जो कि पाँच नंबर में इसका क्वेश्चन पूछा जाना है, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग आगे ध्यान रखें। बात करते हैं दोस्तों आगे, आगे है आंकड़ों के प्रकार लिखिए या आंकड़ों के प्रकारों को समझाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझने की आपको ज़रूरत है। दोस्तों आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं प्राथमिक आंकड़े और दूसरे हैं द्वितीयक आंकड़े। देखो अच्छे से समझना इस चीज़ को। प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं? वे आंकड़े जो शोधकर्ता द्वारा अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु स्वयं प्रथम बार एकत्रित किए जाते हैं, प्राथमिक आंकड़े कहलाते हैं। मतलब क्या है, मान के चलिए आप एक शोधकर्ता हो, एक अन्वेषक हो, आपका काम क्या है, अनुसंधान करता हो, आपका काम है आंकड़े एकत्रित करना। तो आप किसी गांव में जाते हो और आपका ये है, आप पटवारी हो सपोज that, तो आपका काम है क्या है, किसान का जो नुकसान हुआ है उसका आपको क्या करना है, डाटा लेना है कि कितना क्या हुआ। तो आप वहाँ पर पहुँचे और आपका उद्देश्य है वहाँ का डाटा लेना, तो स्वयं आप जाओगे वहाँ पर और जो भी वहाँ पर नुकसान हुआ, कितना नुकसान हुआ, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, कितने परसेंट किसानों को नुकसान, तो वो आप पूरा आपने अपने वहाँ का डाटा ले लिया प्रथम बार, पहली बार, ठीक है ना। वही आंकड़े आपने जो लिए वो क्या कहलाते हैं, आपके प्राथमिक आंकड़े कहलाते हैं। द्वितीयक आंकड़े क्या होते हैं सुन लीजिए। द्वितीयक आंकड़े का मतलब होता है वे आंकड़े जो मूल रूप से किसी अन्य व्यक्ति द्वारा किसी अन्य उद्देश्य से एकत्रित किए हों, किंतु उनका शोधकर्ता द्वारा उपयोग विश्लेषण के लिए किया जा रहा हो। बिल्कुल, वे आंकड़े मतलब जो आंकड़े पहले से ही हों, सरकार को अपन को आंकड़े देना होता है तो आप तो प्रथम करता हो प्राथमिक आंकड़े। अगर पहले से ही वहाँ पर आंकड़े हैं जो उसने पहले एकत्रित किए हो कि वहाँ पर कितने लोग रहते हैं, कितने लोग गरीबी रेखा से हैं, कितने लोगों के पास कितनी कितनी ज़मीन है, तो वो आपको आंकड़े पहले से ही वहाँ पर उद्देश्य आपका क्या है, उद्देश्य जो सेकंड जो द्वितीयक आंकड़े होते हैं, सेकेंडरी जो आपके डाटा होता है वो किसी अन्य उद्देश्य से एकत्रित पहले से किए होते हैं, आंकड़ा आपके पास पहले से होता है, किंतु उनका शोधकर्ता द्वारा उपयोग विश्लेषण के लिए किया जा रहा हो। लेकिन जो आपके पहले से डाटा रखा हुआ है उसका उपयोग आप प्राथमिक आंकड़े के लिए कर रहे हो, क्योंकि लोग कितने हैं तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि जाने के लिए, है ना, पहले से ही आंकड़े हैं ना, वो द्वितीयक आंकड़े अपने पास पहले से ही उपस्थित हैं, आपको पता है इस गांव में इतने व्यक्ति रहते हैं, तो आपको दोबारा जानने की क्या ज़रूरत है, है ना। दूसरा ये कि कितना नुकसान पहले हुआ था तो आपको अब जानने की ज़रूरत पड़ेगी उसकी, है ना। तो कहने का मतलब द्वितीयक आंकड़े का ये होता है कि जो पहले से आंकड़े। अब बात करते हैं प्राथमिक आंकड़े एवं द्वितीयक आंकड़ों में अंतर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझ लीजिए दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया है कई बार। तो प्राथमिक आंकड़े द्वितीयक आंकड़े की डेफिनेशन अगर आपने समझ ली होगी तो ये समझने में कहीं दिक्कत आपको नहीं आने वाली। बात करें प्राथमिक आंकड़े तो ये आंकड़े शोधकर्ता द्वारा स्वयं एकत्रित किए जाते हैं, जबकि द्वितीयक आंकड़े होते हैं शोधकर्ता द्वारा एकत्रित नहीं किए जाते, क्योंकि ये पहले से ही उपस्थित रहते हैं तो इसको शोधकर्ता क्या करेगा उनको एकत्रित करके, है ना। तो और प्राथमिक जो होते हैं उनको खुद करना पड़ता है, स्वयं एकत्रित किए जाते हैं। सेकंड है दोस्तों, यह आंकड़े अधिक विश्वसनीय प्रासंगिक होते हैं। क्यों होते हैं प्रासंगिक एवं आपके विश्वसनीय? क्योंकि वो खुद करता है, उनको स्वयं एकत्रित करता है, तो इसलिए वो विश्वास खुद पर रखेगा ना। और इन्हें प्रयोग करने में अधिक सावधानी रखनी पड़ती है, द्वितीयक आंकड़ों को प्रयोग करने में अधिक सावधानी रखनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि पहले के आंकड़े हो सकता है गलत हो, कोई कहीं दिक्कत हो, इसलिए, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, इन्हें एकत्रित करने में समय, धन एवं अधिक ऊर्जा लगती है। बिल्कुल लगती है, क्योंकि आप जाओगे वहाँ पर इकट्ठा करोगे आंकड़ों को, पैसा भी लगेगा आपका, समय भी आपका लगेगा, ऊर्जा भी खर्च होगी, आपको जाना भी पड़ेगा वहाँ पे। जबकि द्वितीयक आंकड़ों में आपको कुछ भी करने का समय बिल्कुल कम लगता है, क्योंकि वो आंकड़े आपके पास पहले से उपस्थित हैं, आप सरकार से ले लोगे उनको और उसी के अनुसार उनका अध्ययन करोगे, उन पर क्या क्या चीज़ें आपको देखना है, ठीक है। चौथा पॉइंट है दोस्तों, इनका प्रयोग करने में सुविधा होती है और इनकी कुछ आवश्यक सूचना छूट भी सकती हैं। बिल्कुल, जो आपके प्राथमिक आंकड़े होते हैं इनका प्रयोग करने में सुविधा होती है, बिल्कुल इनका उपयोग करोगे तो आपको सुविधा होगी। सुविधा क्यों होगी? क्योंकि आपने खुद ने एकत्रित किए हैं तो आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि पूरी सूचना आपकी सही होंगी। लेकिन जो आपके द्वितीयक आंकड़े होते हैं इनमें कुछ आवश्यक सूचना छूट भी सकती हैं, बिल्कुल, क्योंकि पहले के आंकड़े हैं, पता नहीं उनमें कुछ चीज़ें हैं कि नहीं है, जिनको आपकी ज़रूरत है उनकी चीज़ें छूट गई हैं कि है कि नहीं है, तो ये थोड़ा सा इसमें आपका सूचना छूट भी सकती है। ठीक है दोस्तों, ये था आपका आज का आप बाकी इसमें और क्वेश्चन बाकी हैं, अभी बड़ा चैप्टर है, पाँच नंबर का चैप्टर है, समझने के लिए आपको थोड़ा इसमें दिमाग अच्छा लगाना पड़ेगा, तभी ये चीज़ आपको क्लियर हो पाएगा। अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग संपर्क कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, नमस्कार।